Hello everyone, welcome to new video. इस वीडियो में जो आज का Leetcode daily challenge का प्रॉब्लम था, maximum width of binary tree problem, उसका सोल्यूशन हम डिस्कस करेंगे। सो, प्रॉब्लम बहुत ही अच्छा था। सो, इसमें जो कॉन्सेप्ट यूज़ होने वाला था, लाइक सपोज़ हमारे पास Binary Tree गिवन है एंड उसमें हमें नोड्स के बीच में जो मैक्सिमम विड्थ पॉसिबल है किसी भी लेवल पे, वो हमें फाइंड करना था। सपोज़ ये हमने एग्जांपल ले लिया, तो यहाँ पे Binary Tree में कुछ एजेस मिसिंग हैं, जैसे इस वाले नोड का ये राइट एज मिसिंग है, राइट चाइल्ड मिसिंग है। सो, हमें यहाँ पे देख सकते हैं जो मैक्सिमम विड्थ है वो यहाँ पे आ रही है इन दोनों नोड्स के बीच में, विच इज़ थ्री। सो इस वाले केस में जो मैक्सिमम विड्थ पॉसिबल है वो थ्री है। सो, इसमें हमें Binary Tree गिवन थी ऑब्वियसली, एंड Binary Tree में ऑब्वियसली कुछ नोड्स मिसिंग हो सकते थे, लाइक किसी नोड का लेफ़्ट चाइल्ड मिसिंग हो सकता था, लेफ़्ट चाइल्ड नल हो सकता था। नल का मतलब वो लेफ़्ट चाइल्ड नहीं है, किसी नोड का राइट चाइल्ड नल हो सकता था। सो, ऐसे ही हमें क्या फाइंड करना था, उन नोड्स को कंसिडर करना था जो भी हर लेवल पे स्टार्टिंग और एंडिंग नोड है, उन दोनों के बीच की दूरी कितनी है, डिस्टेंस कितनी है, वो फाइंड करना था बेसिकली। या नंबर ऑफ़ नोड्स इधर इन दोनों के बीच में, मतलब टोटल इंक्लूडिंग these nodes कितने नोड्स हैं पॉसिबल अगर एक कंप्लीट Binary Tree होता है तो। सो सपोज़ ऐसा हमारा कंप्लीट Binary Tree होता है। सो, ये एक मैंने कंप्लीट Binary Tree बनाया। सो, यहाँ पे अगर देखोगे आप, अगर मैं कुछ नोड्स को मिटा दूँ, जैसे ये नोड्स को मिटा दूँ, सो, इस केस में जो मैक्सिमम डिफरेंस या मैक्सिमम डिस्टेंस किसी भी नोड्स के बीच है वो इन दोनों नोड्स के बीच है। एंड कितने डिस्टेंस पॉसिबल है इन दोनों नोड्स के बीच में, कितने का डिस्टेंस है। ऑब्वियसली जो नोड्स मिसिंग हैं उन्हें भी हम काउंट करेंगे इन दोनों नोड्स के बीच में। सो, यहाँ पे तीन नोड्स मिसिंग है। So total number of nodes या डिस्टेंस पॉसिबल है या विड्थ पॉसिबल है इस Binary Tree की, वो है one two three four five six seven. ठीक है, हमें ऐसे करना था। सो, एक नाइव अप्रोच क्या हो सकती है, नाइव अप्रोच इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो हो सकता है वो क्या है, हम क्या करें, रूट नोड को एक वैल्यू वन असाइन कर दें या ज़ीरो से भी आप स्टार्ट कर सकते हो। एंड then हम क्या करेंगे, अगर उसका लेफ़्ट चाइल्ड है उसको हम टू इंटू जो भी हमारा रूट नोड है टू इंटू वन ये टू हो जाएगा। सो, किसी भी नोड का, किसी भी नोड का हम ये कैसे, हमारा जो हीप होता है ना, हीप क्या होता है? एक कंप्लीट Binary Tree होता है। सो, हम सिमिलरली हमारे पास जो Binary Tree गिवन है उसे हम एज अ हीप ट्रीट करेंगे। ट्रीट कर सकते हैं, करेंगे नहीं, कर सकते हैं। उसमें जो नोड्स होंगे उस नोड के लेफ़्ट चाइल्ड का सपोज नोड की वैल्यू एक्स है, सो नोड के लेफ़्ट चाइल्ड की वैल्यू टू एक्स हो जाएगी, नोड के राइट चाइल्ड की value two into x plus one हो जाएगी। सो ऐसा ही हीप्स में होता है जिसमें हम एरे में स्टोर करते हैं अपने हीप को, ठीक है, या Binary Tree को। सो, वो कॉन्सेप्ट यूज़ करके हम ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते थे। सो, कर सकते थे, लेकिन उसमें एक आपको मेमोरी लिमिट, मेमोरी लिमिट नहीं, इंटीजर ओवरफ्लो का एरर आएगा आपको उस वाले केस में अगर इस नाइव अप्रोच से जाएंगे। वो मैं केस अब भी बताता हूँ कौन से में। ऐसे में क्या होगा, नहीं तो वन से हम स्टार्ट करेंगे, लेफ्ट चाइल्ड टू हो जाएगा, टू इंटू एक्स, एक्स क्या है, रूट नोड की वैल्यू, रूट नोड या पेरेंट नोड की वैल्यू। सिमिलरली राइट नोड क्या हो जाएगा, two into x plus one, three हो गया। अब ये वाले नोड के लिए इसका लेफ्ट नोड क्या होगा, two into x, two into two is four x, यहाँ पे टू था। राइट नोड क्या हो जाएगा, two into x plus one, two into two plus one five, इसके लिए क्या हो जाएगा सिक्स सेवन, ऐसे फिल होते जाएंगे, ठीक है। लेकिन इस वाले केस में ये इंटीजर ओवरफ्लो हो सकता है। कौन सा केस, आप एक केस कंसिडर कर लो, हमारे पास नंबर ऑफ़ नोड्स जो हो सकते हैं वो काफ़ी बड़े हो सकते हैं। अगर आप यहाँ देखोगे नंबर ऑफ़ नोड्स पॉसिबल है वो वन से लेके थ्री थाउजेंड के बीच में है। सो तीन हज़ार नोड सपोज हो सकते हैं, ठीक है। सो अगर हमारे पास ऐसा कुछ ट्री गिवन है, सो ये नोड्स कितने हो सकते हैं, थ्री थाउजेंड तक सपोज मैक्स वर्स्ट केस में। सो वर्स्ट केस में इस वैल्यू को अगर हम वन इनिशियलाइज करते हैं, सो ये सारी वैल्यूज़ क्या होंगी, टू इंटू जो भी node value plus one, two into x plus one, three हो जाएगा। ये वैल्यू कितना हो जाएगा, three into x plus one which is nothing but sorry two into x plus one seven, ये हो जाएगा two into seven plus one fifteen, ये हो जाएगा two into fifteen plus one thirty one, ये हो जाएगा sixty three, sorry sixty one, no two into thirty one plus one, so sixty three and so on. So ऐसे आप देखोगे, ऐसे टू की पावर थ्री थाउजेंड टाइम्स हमें जाना पड़ेगा, टू की पावर थ्री थाउजेंड टाइम्स, जो कि किसी भी आप कोई हमारे पास ऐसा डेटा टाइप नहीं है जिसमें हम इतनी बड़ी वैल्यू को हम स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए ये जो नाइव अप्रोच है जिसमें हम नोड को एक्स सपोज वैल्यू है उसके चाइल्ड लेफ्ट नोड को टू एक्स इनिशलाइज करें वैल्यू से एंड राइट नोड को two into x plus one से इनिशलाइज करें, सो वहाँ पे ये वैल्यू फेल हो जाएगी, ये कंडीशन फेल हो जाएगी। इसको ओवर कर, ओवरकम करने के लिए बस एक सिंपल सा अप्रोच था। सो सपोज एक एग्जांपल ले लेते हैं।
वेट, ठीक है, ये हमारा एग्जाम्पल एक ले लेते हैं। सो, इसमें हम क्या करेंगे, अगर हम नाइव अप्रोच से इसको अगर ऑर्डरिंग करेंगे या वैल्यूज़ प्रोवाइड करें, सो ये वैल्यू वन हो जाएगी, ये टू हो जाएगी, ये थ्री हो जाएगी, ये फोर हो जाएगा एंड ये सेवन हो जाएगा, ये एट हो जाएगा एंड ये सेवन टू फोर्टीन हो जाएगा। सो आंसर तो फोर्टीन माइनस एट सिक्स आएगा, ठीक है। वर्स्ट मतलब विड्थ, मैक्सिमम विड्थ जो इस ट्री की पॉसिबल है। अब मैं क्या चाहता हूँ, मैं इसमें एक क्या ओवरफ्लो की कंडीशन को कैसे हमें ओवरकम करना है। ओवरकम करने के लिए हमारा जो हर एक लेवल, ऑब्वियसली लेवल के नोड से हमें मतलब है, किसी भी लेवल पे जो राइट मोस्ट नोड है एंड जो लेफ्ट मोस्ट नोड है उन दोनों के बीच में जो वैल्यू का डिफरेंस है वही हमें विड्थ देगा, है ना। एंड मैक्सिमम जो भी वैल्यूज़ हो सकते हैं हर एक लेवल पे वो हमारा मैक्सिमम ऑफ ऑल वैल्यूज़ क्या हो जाएगा, हमारा मैक्सिमम विड्थ हो जाएगा, ठीक है। सो, हमें हर एक लेवल के वैल्यूज़ से मतलब है। सो, हम इसमें क्या करेंगे, जो भी हमारा जब भी किसी लेवल की स्टार्ट होगा ना, सो हम स्टार्टिंग वैल्यू को ज़ीरो डिक्रीज़ कर देंगे, मतलब ज़ीरो ट्राई करेंगे कन्वर्ट करने का, ठीक है। सपोज़ मैं इस वाली वैल्यू को यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं, इस वाली वैल्यू, इस वाले नोड की वैल्यू टू है स्टार्टिंग नोड की, इस वाले लेवल वन हो गया ये। सपोज़ ये हमारा लेवल ज़ीरो था, सो ये लेवल ज़ीरो है, ये लेवल वन है, ये टू है, ये लेवल थ्री है। सो लेवल ज़ीरो है, लेवल वन पे स्टार्टिंग नोड की वैल्यू टू थी। मैं इस बोल रहा हूँ इस नोड की वैल्यू को मैं ज़ीरो करना चाहता हूँ। ज़ीरो करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ज़ीरो करने के लिए मुझे करेंटली वैल्यू टू है तो इसमें से टू रिमूव करना पड़ेगा। सो मैं जो ये टू रिमूव करूँगा इस सारे एलिमेंट्स में से रिमूव करूँगा। क्यों? क्योंकि इसमें जो मेरा विड्थ आ रहा था, विड्थ क्या आ रहा था, three minus two plus one, जो राइट मोस्ट नोड की value minus left most node की वैल्यू प्लस वन, ये मुझे देगी विड्थ, ठीक है। सो इस वाले केस में fourteen minus eight plus one आएगा, right most minus left most plus one, ये होगा basically seven, if I am not wrong, yes. So seven इस वाले ट्री का मैक्सिमम विड्थ होगा। मैं यहाँ क्या बोल रहा हूँ, मैं इस टू को ज़ीरो कन्वर्ट करना चाहता हूँ। सो मेरे पास लेफ्ट मोस्ट नोड है टू, राइट मोस्ट नोड है थ्री, इनका विड्थ कितना आ रहा है, three minus two plus one which is two. And हम देख भी सकते हैं दो विड्थ है क्योंकि दो नोड्स हैं। और मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर मैं इस टू को ज़ीरो में कन्वर्ट करता हूँ, सो टू मेरा ज़ीरो में कन्वर्ट हो गया, टू में से मैंने कितना सब्ट्रैक्ट किया, टू को सब्ट्रैक्ट किया। सो, अगर मुझे उतना सेम विड्थ चाहिए तो मुझे बाकी नोड्स या जो भी नोड्स हैं उस लेवल पे उन सब में से मुझे टू रिमूव करना पड़ेगा। सो, मतलब ये वाले नोड की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये तो ज़ीरो हो जाएगा, टू रिमूव कर देंगे तो ये हो जाएगा वन।
ठीक है, अब इससे इफ़ेक्ट क्या पड़ेगा? इससे इफ़ेक्ट ये पड़ेगा, मेरे जो ओवरफ्लो की कंडीशन कम हट जाएगी, ओवरफ्लो की कंडीशन हट जाएगी। ठीक है, कैसे? अब जो इसके नेक्स्ट वाले नोड है, अगर इसका लेफ़्ट चाइल्ड है तो उसका वैल्यू क्या होगा? ऑब्वियसली जो हम कंडीशन लिए हैं, अगर हम ज़ीरो बेस्ड अगर इंडेक्सिंग आप लेते हो, वन बेस्ड इंडेक्सिंग और ज़ीरो बेस्ड इंडेक्सिंग का अंतर देखो। अगर वन बेस्ड इंडेक्सिंग लेते हैं तो उसमें हमारा लेफ़्ट चाइल्ड होता है टू इंटू जो भी हमारी वैल्यू है एक्स, राइट चाइल्ड होता है two into x plus one. अगर ज़ीरो से हमारे वैल्यू स्टार्ट होते हैं उस केस में हमारा जो लेफ़्ट चाइल्ड क्या होता है, उस केस में हमारा लेफ़्ट चाइल्ड जो स्टार्ट होता है वो होता है two into x plus one, and जो राइट चाइल्ड स्टार्ट होता है वो होता है two into x plus two. Reason being क्या है, सपोज कोई नोड है उसकी वैल्यू ज़ीरो है, सो इसका लेफ़्ट चाइल्ड अगर मैं टू इंटू एक्स रखूँगा तो ये तो टू इंटू ज़ीरो करोगे तो ज़ीरो ही आएगी। क्या रूट का लेफ़्ट चाइल्ड भी ज़ीरो हो सकता है? ऑब्वियसली नहीं, किसी नोड का लेफ़्ट चाइल्ड डिफरेंट होना चाहिए, ज़ीरो से वन होना चाहिए। सो इसलिए ज़ीरो वाले केस में हम ये वाला रूप अपनाते हैं, मतलब ये कंडीशंस लाइक लेफ़्ट चाइल्ड के लिए two into x plus one, right child के लिए two into x plus two. ठीक है, सो यहाँ पे लेफ़्ट चाइल्ड जो मेरा क्या होगा, टू इंटू एक्स ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है तो two into x zero plus one, so ये ज़ीरो हो जाएगा, zero plus one is one. ठीक है, एंड इसी लेवल पे बाकी जो नोड्स हैं उनकी वैल्यू में से भी मैंने टू डिक्रीमेंट किया है। डिक्रीमेंट करने के बाद वन का क्या है, वन का राइट नोड ही है, मतलब इस थ्री का एक राइट नोड था, थ्री का राइट नोड था, वन का राइट नोड की वैल्यू क्या होगी, two into one plus two, two into one कितना होता है, टू होता है, टू प्लस टू कितना होता है, फोर। अब देखो इस वाले लेवल पे जो नोड्स हैं उनकी वैल्यू क्या है, वन एंड फोर, दो ही नोड्स हैं। ठीक है, इनके बीच में ये राइट मोस्ट नोड हो जाएगा हमारा, ये लेफ्ट मोस्ट नोड हो गया, विड्थ कितनी हो गई, four minus one plus one which is nothing but four. ठीक है, ये जो चेंज हमने किया है, चेंज क्या किया, हर एक लेवल पे जो हमारा स्टार्टिंग नोड है उसकी वैल्यू हम ज़ीरो करने के ट्राई कर रहे हैं। ज़ीरो इसलिए करने का ट्राई कर रहे हैं ताकि वो ओवरफ्लो ना हो, ओवरफ्लो ना हो। अब यहाँ पे देखो हम इस वाले लेवल पे थे, इस वाले लेवल पे वैल्यू थी फोर एंड सेवन, सो इस वाला लेवल पे विड्थ कितना आया था, seven minus four plus one क्या होगा, three plus one which is nothing but four, four आया था। ठीक है, यहाँ तक सही है। अब नेक्स्ट लेवल पे आ जाओ, नेक्स्ट लेवल पे हमारा लेफ्ट मोस्ट नोड एट था, राइट मोस्ट नोड फोर्टीन था, एंड जो विड्थ आया था वो था fourteen minus eight plus one which is nothing but seven. ठीक है, अब हम, हम जो कर रहे हैं इसमें क्या कर रहे हैं, हमारे पास इस लेवल पे नोड्स क्या है, वन है एंड फोर है। ठीक है, सो हमारे पास वन है एंड फोर है, इस लेवल पे जो नोड्स हैं वन एंड फोर यही है। सो वन का देखो, वन का हमारे पास वन बेसिकली इस फोर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना, एंड इसका लेफ्ट चाइल्ड क्या है, एट है।
ठीक है। सो वन को पहले हम क्या बोलेंगे, हर एक लेवल पे जो भी स्टार्टिंग नोड है इसको ज़ीरो कन्वर्ट करने का। अगर इसको ज़ीरो कन्वर्ट करना चाहता हूँ तो मुझे इसमें से कितना सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। सो, जो भी वैल्यू मुझे सब्ट्रैक्ट करनी है वो वन हो जाएगी, ठीक है। सो, इतना सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा तब ये value zero, starting value zero हो जाएगी, ठीक है। ज़ीरो होने के बाद इसका एक लेफ्ट चाइल्ड है, लेफ्ट चाइल्ड है, सो लेफ्ट चाइल्ड की वैल्यू क्या होगी, टू इंटू ये वैल्यू प्लस वन। ज़ीरो वाले केस में ये होता है formula, left child is two into x plus one, right child is two into x plus two. So यहाँ से वन आ जाएगी लेफ्ट चाइल्ड की वैल्यू, ठीक है। राइट मोस्ट चाइल्ड मेरा फोर है, उसमें से भी मैं सब्ट्रैक्ट करूँगा वन, वन सब्ट्रैक्ट करने पे मेरी फाइनल वैल्यू क्या आ गई, थ्री आ गई। सो थ्री का लेफ्ट चाइल्ड, ये देखो जो हमारा सेवन था यहाँ पे, ये जो सेवन था इसकी लेफ्ट चाइल्ड है यहाँ पे, अगर दिख नहीं रहा है तो। सो ये वाला सेवन नोड था, ये अभी हमारे करेंट हमने जो चेंजेस किए हैं उसके बाद इस नोड की वैल्यू फोर हो गई है एंड इसका लेफ्ट चाइल्ड है, ठीक है। सो लेफ्ट चाइल्ड के लिए क्या करेंगे, सो यहाँ पे थ्री आ गया था, सो वन हमने डिक्रीमेंट किया, ज़ीरो वाला केस चल रहा है जिसमें स्टार्टिंग नोड की वैल्यू ज़ीरो है। सो स्टार्टिंग नोड जिसमें ज़ीरो है, ये वाले केस में लेफ्ट चाइल्ड का क्या फॉर्मूला है, टू इंटू जो भी वैल्यू है प्लस वन, ये लेफ्ट चाइल्ड देगा, which is nothing but seven. अब यहाँ पे देखो विड्थ कितना आ रहा है, विड्थ आ रहा है seven minus one plus one which is nothing but seven. So और इस वाले केस में भी क्या आया था फाइनल विड्थ, फाइनल विड्थ जो आया था वो था fourteen minus eight plus one which is nothing but seven, ठीक है। सो ऐसे हम ओवरफ्लो के कंडीशन को, ओवरफ्लो के कंडीशन को क्या कर सकते हैं, हम अवॉइड कर सकते हैं। क्या चेंजेस हमने किए हैं, हमने बस लेवल ऑर्डर ट्रैवर्सल करना है, क्योंकि विड्थ जो होगी वो एक पर्टिकुलर लेवल पे जो लेफ्ट मोस्ट नोड है उसकी वैल्यू एंड जो राइट मोस्ट नोड है उसकी वैल्यू पे डिपेंड करेगी। सो बेसिकली होगी क्या, हर एक लेवल पे एक राइट मोस्ट नोड है उसकी कुछ वैल्यू है, माइनस जो लेफ्ट मोस्ट नोड है उसकी कुछ वैल्यू है, प्लस वन करेंगे तो उस लेवल पे क्या विड्थ है वो पता चल जाएगा। एंड जितने भी लेवल्स हैं उनमें से जो मैक्सिमम विड्थ होगा वो हमारा मैक्सिमम विड्थ ऑफ ट्री हो जाएगा, ठीक है। सो हम क्या कर रहे हैं, हम हर एक लेवल पे लेवल ऑर्डर ट्रैवर्सल कर रहे हैं। ये करते कैसे हैं, ऑब्वियसली बी एफ एस की मदद से, ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च की मदद से करते हैं। एंड लेवल ऑर्डर ट्रैवर्सल क्या होता वो अभी मैं बताता हूँ। सो हम कर क्या रहे हैं, हर एक लेवल पे जा रहे हैं एंड स्टार्टिंग नोड को ज़ीरो बनाने का ट्राई कर रहे हैं। ज़ीरो बनाने के लिए सपोज नोड की वैल्यू एक्स है तो इसमें से हमें सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। स्टार्टिंग, स्टार्टिंग नोड की वैल्यू हर एक लेवल पे, हर एक नोड लेवल पे स्टार्टिंग नोड की वैल्यू मैं ज़ीरो कन्वर्ट करने का ट्राई करूँगा। क्यों? क्योंकि ओवरफ्लो ना हो।
ओवरफ्लो ना हो। इससे ओवरफ्लो की कंडीशन को हम होल्ड कर सकते हैं, ओवरफ्लो हमारा नहीं होगा। ठीक है, एक्स जो है, सपोज़ एक्स है, एक्स को ज़ीरो कन्वर्ट करना है तो मन हमें एक्स माइनस करना पड़ेगा। सो, इस नहीं, इस लेवल पे जितने भी नोड्स हैं उनका कुछ ना कुछ वैल्यू होगा, तो उन सारे नोड्स की वैल्यू में से हम एक्स रिमूव करेंगे एंड उसके बाद जो उनका लेफ्ट चाइल्ड है एंड राइट चाइल्ड है उसे फाइंड करेंगे। ठीक है, लेफ्ट एंड राइट चाइल्ड को फाइंड करेंगे। फॉर्मूला कौन सा यूज़ करेंगे, ये ज़ीरो वाला केस है। अगर हमारे वैल्यू ज़ीरो से स्टार्ट होती है तो उसके लिए क्या फार्मूला है, लेफ्ट चाइल्ड का फार्मूला है टू इंटू जो भी वैल्यू है प्लस वन, राइट चाइल्ड का फार्मूला है टू इंटू एक्स प्लस जो भी वैल्यू है, सॉरी प्लस टू। अब यहाँ पे आते हैं कि लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल कैसे करते हैं। लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल कैसे करते हैं, सिंपल सिंपल चीज़ें हम करते हैं। क्या सिंपल सी चीज़ें, ऑब्वियसली हमें दो चीज़ मेंटेन करनी है, नोड कौन सा है एंड उसकी वैल्यू क्या है अभी, ठीक है, यही दो चीज़ें मेंटेन करनी है। हम बी एफ एस का यूज़ करते हैं लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल के लिए। So B F S basically queue से इम्प्लीमेंट होता है, तो क्यू में हम क्या पुश करेंगे, हमारे पास जो रूट नोड्स इनिशियली गिवन होगा एंड उसकी वैल्यू हम ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, ठीक है, ऐसे हमारा स्टार्ट हो गया। <clears throat> अब हम क्या करेंगे, ये क्या होता है, जब भी वाइल हमारा जो भी क्यू है, queue is not queue dot empty, जब तक हमारा क्यू एम्प्टी नहीं हो जाता। मैं यहाँ पे एक एस जेड लूँगा जो बताएगा करेंटली क्यू की साइज़ क्या है। सो, जितनी साइज़ होगा उतना इस लेवल पे एलिमेंट्स हैं, ठीक है। S Z is basically queue dot size. मैं इधर पे इस क्यू का नेम दे देता हूँ, क्यू हमने लिया है, ठीक है, इस क्यू का नेम क्यू है, वेरिएबल क्यू वेरिएबल का नेम है क्यू। सो इतना हो जाएगा, इतने सारे एलिमेंट्स हैं इस वाले लेवल पे। सो मैं क्या करूँगा, जितने एलिमेंट्स हैं इस लेवल पे उन्हीं से मुझे मतलब है, तो एक लूप चलेगा आई ज़ीरो से I less than S Z तक, प्लस प्लस आई, एंड मेरे पास दो वैल्यूज़ आएंगी। दो वैल्यूज़ क्या आएंगी, पेयर में होगा ऑब्वियसली, पहला होगा कि कौन सा नोड है जो एक ट्री नोड पॉइंटर टाइप का होगा, दूसरा उसकी वैल्यू क्या है। सो, इसको मैं टेम्प बोल देता हूँ, विच इज़ नथिंग बट जो भी क्यू था क्यू डॉट फ्रंट, क्यू में ऑपरेशन कहाँ से होता है, फ्रंट से वैल्यू निकलती है, क्यू डॉट पॉप। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, यहाँ पे एक वैल्यू जिसे मुझे सब्ट्रैक्ट करनी है इस लेवल से, जो सारे वैल्यूज़ में से सब्ट्रैक्ट करना है, वो इनिशियली ज़ीरो होगा। अगर मेरी आई की वैल्यू ज़ीरो है, अगर मेरे आई की वैल्यू ज़ीरो है तो मुझे पता है, क्या पता है मुझे, मुझे पता है कि इस वैल्यू को, जो भी हमारी फर्स्ट वैल्यू है इसे ज़ीरो में कन्वर्ट करना है, मुझे ज़ीरो में कन्वर्ट करना है। ज़ीरो में कन्वर्ट करने के लिए मैं क्या करूँगा, जो भी वैल्यू सब्ट्रैक्ट करनी है वो बेसिकली इस फर्स्ट एलिमेंट के इक्वल होनी चाहिए, which is temp dot second.
ठीक है। सो ये सिर्फ फर्स्ट एलिमेंट को, फर्स्ट एलिमेंट को हम ज़ीरो बनाना चाहते हैं, उसे बनाने के लिए इतनी वैल्यू हमें सब्ट्रैक्ट करनी पड़ेगी, ठीक है। ये चीज़ हमें सब्ट्रैक्ट वाली वैल्यू मिल गई। अब जो भी वैल्यूज़ हम उसके चाइल्ड को डिफाइन करेंगे, ऑब्वियसली यहाँ पे दो और चीज़ें होंगी। क्या होंगी? एक हमें स्टोर करेगा left child, left value and एक जो राइट मोस्ट वैल्यू है। तभी तो इस लेवल पे जो विड्थ होगी वो कैसे निकलेगी? वो हमेशा निकलेगी right minus left plus one से। राइट रिप्रेजेंट करेगा राइट मोस्ट नोड की वैल्यू, लेफ्ट रिप्रेजेंट करेगा left most, left most node की वैल्यू, एंड ये हो जाएगा इस लेवल पे जो विड्थ है। आंसर क्या होगा? आंसर होगा मैक्स ऑफ आंसर कॉमा ये जो वैल्यू है, ठीक है। सो दैट्स इट। इसमें हम क्या करेंगे अब यहाँ पे ऑब्वियसली अगर लेफ्ट की value left is minus one, initially left की वैल्यू हम माइनस वन रखेंगे। माइनस वन क्यों रखेंगे मैं बताता हूँ। माइनस वन का ये मतलब है कि हम, ये हमारा फर्स्ट एलिमेंट है, अभी हम फर्स्ट एलिमेंट पे हैं। सो जब हम फर्स्ट एलिमेंट पे होंगे वो हमारा क्या होगा, लेफ्ट मोस्ट नोड। सो हम इसमें बोलेंगे लेफ्ट मोस्ट नोड की वैल्यू क्या होगी, जो करेंट हमारे नोड की वैल्यू है, which is nothing but temp dot second. Similarly यहाँ पे, अ, बाकी जो राइट मोस्ट नोड होगा वो बेसिकली जो भी करेंट नोड है उसकी वैल्यू ये रिप्रेजेंट करेगा राइट मोस्ट नोड को, ठीक है। सो ऐसे लेफ्ट मोस्ट नोड और राइट मोस्ट नोड आ गए। अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, और हमें करना क्या है, हमें ध्यान देना है क्या, अब इसके बच्चे क्या हैं, करंट नोड के जो भी चिल्ड्रन है। सो टेम्प डॉट फर्स्ट बताएगा ये करंट नोड पे, अगर इसका कोई लेफ्ट चाइल्ड है सो तो हमें एक वैल्यू फाइंड करनी होगी, एक वैल्यू उसके लिए फाइंड करनी होगी। वो वैल्यू होगी क्या, जो भी करंट वैल्यू है इस नोड की टेम्प डॉट वैल, उसमें से हम जो सब्ट्रैक्ट करेंगे उस वेरिएबल को, सब्ट्रैक्ट की वैल्यू क्या होगी, वो वैल-, वो वेरिएबल की वैल्यू उतनी होगी जो हमारा फर्स्ट स्टार्टिंग एलिमेंट था इस लेवल का। हमने स्टार्टिंग एलिमेंट को ज़ीरो बनाया ना, तो जितना वैल्यू हमें सब्ट्रैक्ट करना होगा वो ये सब्ट्रैक्ट होगा, ठीक है। और ज़ीरो से ज़ीरो एलिमेंट्स को हम कंसिडर कर रहे हैं, सो उसका लेफ्ट चाइल्ड होगा basically value into two plus one अगर लेफ्ट चाइल्ड है। सो बी एफ एस में हम पुश करेंगे क्या, temp dot left, temp dot first का लेफ्ट चाइल्ड। ये जो कंडीशन है ना, if temp dot first dot left, ये तभी, अ, इस इफ कंडीशन के अंदर तभी चलेगा जब इसकी वैल्यू नल नहीं होगी।
नल का मतलब होता है फॉल्स। सो, मैंने लिखा है यहाँ पे बेसिकली इफ़ ट्रू, ये बेसिकली ये कंडीशन है। अगर कोई लेफ़्ट चाइल्ड प्रेजेंट होगा तो हम ये वैल्यू इफ़ कंडीशन इसके इक्विवेलेंट है इफ़ ट्रू, अगर नहीं होगा तो ये हो जाएगी इफ़ फॉल्स के इक्विवेलेंट, ठीक है। सो अगर लेफ़्ट चाइल्ड होगा तभी हम इसके अंदर एंटर करेंगे। सो, ऐसे हमें लेफ़्ट चाइल्ड की वैल्यू मिल गई, हमने बस बी एफ एस में पुश कर दिया जो भी हमारा लेफ़्ट चाइल्ड था एंड जो भी उसकी वैल्यू यहाँ से निकल के आई है, ठीक है। अब सिमिलरली हम चेक करेंगे क्या जो हमारा नोड है उसका कोई राइट चाइल्ड भी है, सेम सॉरी राइट चाइल्ड भी है। अगर राइट चाइल्ड होगा तो हम उसकी वैल्यू निकालेंगे। वैल्यू कैसे निकालते हैं ज़ीरो वाले केस में? ज़ीरो वाले केस में होता है जो भी हमारा वैल्यू है टेम्प डॉट सेकेंड माइनस जो भी सब्ट्रैक्ट करना है इंटू टू प्लस टू, ऐसे हमारे ज़ीरो वाले केस में राइट चाइल्ड निकलता है। एंड बी एफ एस में हम पुश कर देंगे जो भी हमारा नोड है, नोड क्या है टेम्प डॉट फर्स्ट का राइट चाइल्ड है एंड इसका जो भी वैल्यू है, ठीक है। सो दैट्स ऑल. एंड इसके ये, ये वाली कंडीशन कहाँ होगी, इस वाले ब्रैकेट से पहले। सो ये ब्रैकेट कितनी बार चलेगा, जितना बार जितने इस करंट लेवल पे नोड्स होंगे, ठीक है। अब लास्ट में हम आंसर को अपडेट करेंगे, लाइक जो भी हमारा मैक्सिमम राइट वैल्यू आया, राइट नोड की वैल्यू माइनस लेफ्ट नोड की वैल्यू प्लस वन, और आंसर में जो मैक्सिमम होगा वो हमारा आंसर उससे अपडेट कर देंगे। सो दैट्स ऑल. इसमें ओवरकम करने के लिए क्या किया था हमने, हर लेवल पे जो भी वैल्यू है स्टार्टिंग वैल्यू को हमने ज़ीरो पे कन्वर्ट किया, उससे क्या हुआ हमारा ओवरफ्लो वाला कंडीशन ख़त्म हो गया, ठीक है। That's all. If you like the video channel को सब्सक्राइब कर देना and bye bye, take care.